Hello everyone, welcome to my YouTube channel. अगर हमारे मुंह का स्वाद चला गया है, खाने में taste नहीं लग रहा, हमें किसी चीज़ में स्मेल नहीं आ रही है, तो उसे हम कैसे वापस लाएं। अक्सर तबीयत ख़राब होने के बाद, बुखार होने के बाद हमें ये दिक्कत हो रही है। और जिसको Covid नाइन्टीन अगर पॉजिटिव आ गया है तो उसको भी ये दिक्कत हो रही है। तो सब परेशान है कि खाने में taste चला जा रहा, किसी को दस दिन बाद आ रहा, किसी को सात दिन बाद आ रहा, किसी को चार दिन पाँच दिन में ही आ जा रहा। तो लोग परेशान तो हैं कि इसका taste कैसे वापस आ जाए, अगर हम खाएंगे नहीं तो हम कैसे स्वस्थ रहेंगे। तो आज का हमारा वीडियो इसी से रिलेटेड है और कुछ होम रेमेडीज भी बताएंगे जिसको अपनाने से आपका मुंह का स्वाद वापस चला आएगा। आजमा के देखिएगा, बहुत इफेक्टिव है। तो चलिए समय न वेस्ट करते हुए वीडियो के आगे बढ़ते हैं, आपको कुछ रेमेडीज़ दिखा देते हैं। एक रेमेडी अब मैं आपको बना के भी दिखाऊंगी और कुछ आपको टिप्स भी दूंगी जिसको अपनाने से आपका मुंह का स्वाद वापस आ जाएगा। ज़रूरी नहीं है कि हम Covid नाइन्टीन पॉजिटिव हैं तभी हमारा स्मेल चला जाएगा। देखिए आजकल फ्लू का सीज़न है, मौसम चेंज हो रहा है, फीवर, कोल्ड और कफ की शिकायत इससे भी होती है। हमारा मुंह का स्वाद चला जाता है और हमें स्मेल की समस्या होती है। और भी बहुत सारे कारण होते हैं, जैसे नाक की एलर्जी है, नाक में हमें किसी प्रकार का स्वेलिंग है, किसी प्रकार की ब्लॉकेज है, अगर हमें तो सांस लेने में दिक्कत हो रही है, उसमें भी हमें स्मेल की समस्या हो सकती है। हमें किसी भोजन में या किसी चीज़ में हमें स्मेल नहीं आएगा, हमें स्वाद नहीं मिलेगा। अगर हमें दांतों की कोई समस्या है या हमें डायबिटीज़ की अगर प्रॉब्लम बढ़ी हुई है तो उसमें भी हमें स्मेल की समस्या और किसी चीज़ में स्वाद नहीं मिलता है। तो इस तरह बहुत सारे रीज़न होते हैं। आगे हमें रूट काज पर जाना चाहिए। सबसे कोई भी ट्रीटमेंट ले, चाहे हम एलोपैथिक लें, होम्योपैथिक लें या फिर आयुर्वेदिक लें, घरेलू टिप्स अपनाएं। सबसे ज़रूरी है कि हम अपने बीमारी का कारण जानें। अगर हम रूट कॉज जान जाते हैं तो ट्रीटमेंट लेने में सुविधा होती है और हम जो भी ट्रीटमेंट ले रहे हैं वह हमें वो फ़ायदा करता है। घरेलू टिप्स है जो हमारे दादी माँ लोग, नानी माँ लोग करती थी। पुराना नुस्खा है नींबू का। नींबू को आप काट लेना है, उसमें कुछ स्वाद के अनुसार आप काला नमक मिलाइए, जीरा मिलाइए और लाल मिर्च का पाउडर या फिर गोल मिर्च का पाउडर जैसा आपको पसंद है taste वैसा मिलाइए। उन सबको गर्म करना है तो कैसे करना है, तो चलिए किचन में चलते हैं, आपको दिखाते हैं।
मैंने भुना जीरा पाउडर लिया है, लाल मिर्च का पाउडर लिया है, काले मिर्च और काला नमक लिया है। नींबू को काट लिया है, एक नींबू है उसको मैंने आधे से काट लिया है और उसका बीज भी निकाल लिया है। अब इसी में मसालों को हम डालेंगे इसके ऊपर।
आप चाहे तो सिर्फ काली मिर्च का पाउडर डालिए, लाल मिर्च का पाउडर डालिए, दोनों भी डाल सकते हैं। दोनों डालने से बहुत ही चटपटा टेस्ट आता है इसका। अगर आप बच्चों के लिए बना रहे हैं या अगर आप झाल बहुत कम खाते हैं तो लाल मिर्च का पाउडर कम डालिए या फिर अब स्किप भी कर सकते हैं। इस तरह इसको आग पर पका लेंगे, एक नेट के ऊपर या फिर जाली के ऊपर इस तरह रखकर। आप इसे चिमटे से भी पका सकते हैं। जब इसमें बुलबुले आने लगे, देखिए इसमें बुलबुले आने लगे हैं, तब ये पक गया है। इसको बंद कर देंगे गैस को। अब इसको ठंडा होने देंगे।
इस नींबू को ठंडा होने के बाद आपको चार भाग में काट लेना है। उसको तीन से चार बार आप थोड़ा थोड़ा करके खाइए, इससे आपका मुंह का स्वाद एकदम चलाएगा। आप सोच भी नहीं सकते कितना आपको मतलब फ़ायदा करेगा, गजब का फ़ायदा करता है, आपका स्वाद वापस आ जाएगा। इसे आप बच्चे भी खा सकते हैं। अगर बच्चों का मुंह में टेस्ट चला गया, कभी कभी दस बारह साल के बच्चे हैं, उन्हें फीवर आता है तो वो भी कुछ खाना नहीं चाहते हैं तो वो भी खा लेंगे, क्योंकि ये बहुत ही चटपटा स्वाद इसका आता है। पकाने के बाद नींबू ख़राब नहीं लगता है, कड़वा टेस्ट भी इसका नहीं होता है, उसके छिलके का भी अब बहुत अच्छा लगता है। इसे आजमा के देखिएगा, ये बहुत ही पुराना नुस्खा है और बहुत ही कारगर है, इसका कोई साइड इफेक्ट भी नहीं है, इससे हमारा डाइजेशन भी सही होता है। इसके अलावा दालचीनी लौंग को मुंह में लेकर चूसना है दो तीन बार। देखिए जब हमें खांसी आती है तो हम लौंग लेते हैं तो खांसी हमारा ठीक हो जाता है ना। क्यों क्यों ठीक होता है? क्योंकि बलगम जमा हुआ था कहीं ना कहीं वो हट जाता है तो तभी तो हमें आराम लगता है। तो हमें स्मेल या फिर टेस्ट इसलिए नहीं आ रहा क्योंकि हमारे जीभ से लेके यहाँ तक कोई दिक्कत है तभी हमें टेस्ट नहीं आ रहा। तो इसके अलावा तुलसी पत्ता आप उसको थोड़ा सा कूट लीजिए, उसको पानी में उबाल लीजिए, चाय की तरह पीजिए तो उससे भी आपको आराम लगेगा। देखिए हमारा जब टेस्ट चला जाता है ना, नमकीन और मीठे का ही टेस्ट जाता है, तो हम नमकीन और मीठा उस समय दूसरी चीज़ें खाइए, शहद खा सकते हैं, गुड़ खा सकते हैं। आप कड़वा टेस्ट का जो स्वाद है वो नहीं जाता है, बीटर टेस्ट का भी स्वाद नहीं जाता है। अगर आप खा सकते हैं तो आप करेला जो है उसको भून कर थोड़ा खाइए। कहते हैं ना बुखार होने के बाद करेला खाइए, उसका दूसरी सब्जी खाइए तो आपका मुंह का स्वाद सब जो है चला आता है और सब्जी दूसरी सब्जियों का टेस्ट जो है समझ में आता है। अगर आप नीम पत्ता की सब्जी भी बहुत लोग खाते हैं, बंगाल में तो मैंने देखा है कि बहुत लोग खाते हैं। अगर आप नीम पत्ता जो मतलब कि नीम की जो कलियाँ बहुत ही नरम नरम जो पत्तियाँ होती हैं, उन पत्तियों को हल्का सा तेल में गर्म करके निकाल लेना है। उसके बाद आलू और बैगन को भूनकर और पत्तियों को मिला देना है। इस तरह आप आलू, बैगन और नीम पत्ता का एक फ्राई बनाकर या भुंजिया बनाकर हल्की सी उसमें कुछ नमक डालकर, अब हल्दी डालकर, चाहे तो मिर्चा भी डाल सकते हैं उसमें। इस तरह अगर सब्ज़ी बनाकर खा सकते हैं तो ये भी बहुत अच्छा लगेगा। बच्चे तो नहीं खाएँगे, बड़े खा सकते हैं और ये खाने में बहुत अच्छा लगता है चावल के साथ। इससे भी आपका मुँह का स्वाद चलाएगा। इसके अलावा जो आपको पसंद है उस चीज़ों को आप स्मेल करने की कोशिश कीजिए। जैसे कॉफ़ी कॉफ़ी आपको अगर पसंद है पीना तो आप कॉफ़ी पीजिए। आप कॉफ़ी लेकर ऐसे ही नाक के पास लाइए, इसको स्मेल कीजिए। ऐसे ट्राई करते रहने से बार बार तो आपका जो है स्मेल है सब कॉन्शियस माइंड को पहुँचता है कि कि हमें क्या करना है, हमें ये चीज़ करना ही है तो वो चीज़ हमें होने लगता है। हम कोशिश करते तो वो चीज़ हमें जल्दी होने लगता है। आप कोई फूल लेकर जो आपको पसंद है उसका भी कर सकते हैं। आप सेंट जो है हम लोग आते हैं हम लोग बॉडी में, उसका भी आप स्मेल कर सकते हैं। इस तरह आप कुछ ना कुछ ट्राई करते रहिए तो आपका स्मेल वापस आ जाएगा। और खाने की चीज़ों में जो मैं कर रही हूँ उससे आपका ट्राई करते रहिए तो आपका जो मुंह का taste है जल्दी वापस आ जाएगा। मुलेठी की जो छोट स्टिक आती है, छोटी सी एक स्टिक ले लीजिए, इतनी सी, उसको मुंह में लेके चूसते रहिए दिन में तीन से चार बार, तो इससे भी आपका मुंह का taste वापस आएगा। उसका जब आप पानी पियेंगे तो पानी का भी taste लगेगा। उसके अलावा पुदीना का जो पत्ता होता है उसकी चाय पीजिए तो उससे एक आपका जो सर भारी है उसमें भी आपको आराम लगेगा और चाय पीने से आपका मुंह का स्वाद भी वापस आएगा और आपको जो कफ की दिक्कत है अगर हो रही है तो उसमें भी थोड़ा आराम लगेगा। अब आप सोच रहे हैं हम चूसने के लिए सब कुछ क्यों कह रहे हैं। देखिए चूसने से ये होता है, दालचीनी चूसने से या लौंग चूसने से या मुलेठी चूसने से फ़ायदा ये है कि जब जो कफ होता है ना, थोड़ी उसकी कुछ लेयर्स हमारे जीभ में भी मतलब जमी होती है जो हमें पता नहीं चलता है। जब हम कोई चीज़ चूसते हैं तो गले से लेकर जीभ तक जो हमारे टॉक्सिन जमा हुआ है, जो हमारा म्यूकस जमा हुआ है वो हमारा पिघल जाता है, वो कट जा, उसकी लेयर कट जाती है, तो जिससे हमारा मुंह का taste वापस आ जाता है। तो ये हमारा छोटी सी टिप्स है, मैंने कुछ टिप्स आपको दिए जिससे मुंह का taste आपका वापस आ जाएगा, आपका smell वापस आ जाएगा। इसके अलावा आप एक्सरसाइज कर सकते हैं, अनुलोम विलोम कर सकते हैं और कपालभाति कर सकते हैं। जब भी अनुलोम विलोम आप कीजिए, लेफ्ट से चालू कीजिए, मतलब लेफ्ट से आप ऑक्सीजन इनहेल कीजिए और एक्सहेल कीजिए राइट के तरफ से। इससे आंख बंद करके कीजिए तो आपको ज़्यादा आराम लगेगा। आंख बंद करके आप सब कॉन्शियस माइंड, अगर आप धर्म में विश्वास करते हैं तो सब कॉन्शियस माइंड को आप आंख बंद करके कहिए कि मैं स्वस्थ हूँ और मुझे सब कुछ अच्छा लग रहा है, मैं सब कुछ खा सकती हूँ, मुझे सब कुछ में स्वाद आ रहा है। इस तरह आप दिन में दो तीन बार बोलिए, दो तीन दिन कीजिए, देखिए इससे भी आराम लगेगा। ये एक आस्था है, मैं विश्वास करती हूँ, जरूरी नहीं कि आप भी विश्वास करें, तो इसे भी अपना के आप देख सकते हैं।
ये मेरी छोटी सी टिप्स थी। आपका अगर मुंह का taste वापस लाना है, इसके अलावा Covid नाइन्टीन का अगर आपका सिम्टम दिख रहा है तो आप हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। बहुत सारे मैंने टिप्स दिए हैं।
इसके लिए बस इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो मेरे वीडियो को लाइक कीजिए। अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को भी subscribe कर दीजिए। Thank you so much for watching this video.